नमस्कार दोस्तों, Medicine World Channel में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेकर हूँ जो Veloz D के बारे में, इसके मैं पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों ये टोरेंट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन करती है जो कि बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों मेरा एक रिक्वेस्ट है कि इस मेडिसिन का इन्फॉर्मेशन देने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल पर अगर आप नया है तो मेरा चैनल को पहले आप सब्सक्राइब करें और मेरा वीडियो को पूरा देखें और अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों क्योंकि इसी तरह जो मैं बहुत ही मेडिसिन के ऊपर अच्छा कंटेंट बनाता रहता हूं और इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं। दोस्तों बात करते हैं अभी जो Veloz D के बारे में। इस मेडिसिन का M R P one seventy one दिया गया है। किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको 150 से 60 तक मिल सकती है। दोस्तों बात करते हैं इसके लाभ के बारे में। वन पर आता है जो एसिडिटी, दूसरा नंबर पर गर्ड, तीसरा नंबर पर पेट में गैस और चौथा नंबर पर पेट में अल्सर और जो पांचवा नंबर पर जो कि मेन इस मेडिसिन का वर्क होता है जो जिलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक डिजीज होती है, उसके बारे में पूरा आपको जानकारी दूंगा। मेरे वीडियो पूरा देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। बात करते हैं जलिंगर एलिसन सिंड्रोम के बारे में। इससे पहले हम जानते हैं इसका कंपोजिशन के बारे में, जो राबेप्राजोल सोडियम जो ट्वेंटी एम जी और जो डोमपेरिडोन थर्टी एम जी दिया गया है। दोस्तों जो जिलिंगर एलिसन सिंड्रोम से जो एक बहुत ही दुर्लभ समस्या है जिसमें आपका जो अग्नाशय या छोटे आंत के ऊपरी तरफ एक या अधिक ट्यूमर हो जाती है। ये ट्यूमर अधिक मात्रा में गैस्ट्रिक हार्मोन का निर्माण करती है जिसके कारण पेट में बहुत ज़्यादा एसिडिटी बनता है और इसी एसिडिटी पेट में छाले और दस्त जैसे लक्षण होने लगती है। जिलिंगर एलिसन सिंड्रोम किसी भी उम्र की व्यक्ति को हो सकती है, हालांकि यह 20 से 50 उम्र के लोगों में लोगों में अधिक देखा जाता है। यह था जो दोस्तों जलिंगर एलिसन सिंड्रोम के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं एसिडिटी के बारे में। एसिडिटी या पेट में जलन महसूस होना एक जो सामान्य समस्या है जो मुख्य रूप से छाती या सीने में जलन पैदा करती है। आमतौर पर जो जलन छाती के निचले हिस्से के आसपास महसूस होती है। पेट के जो अम्लीय पदार्थ का खाने की नली जो ग्रासा नली या जो इसे इसोफेगस में आ, कहा जाता है, एसिडिटी का मुख्य कारण होती है। पेट में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड नामक अम्ल होती है, यह अम्ल भोजन के दो टुकड़े में तोड़ता है और बैक्टीरिया जैसे रोगजनिक से बचाता है। पेट की जो अंदरूनी परत शक्तिशाली होती है, जो हाइड्रोक्लोराइड अम्ल के प्रति अनुकूलित होती है, मगर जो इस फगस की परत इस अम्ल के प्रति अनुकूलित नहीं होती, इसलिए उसमें जो जलन महसूस होने लगती है। दोस्तों, ये थी जो एसिड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, और एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपको बार बार होने वाली एसिडिटी की समस्या की होती है, जो उसे गढ़ भी कहा जाता है, गढ़ के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, बात करते हैं अभी गढ़ के बारे में। गढ़ या गैस्ट्री एसिफंगल रिफ्लेक्स रोग एक दीर्घकालीन पाचन संबंधी रोग है। गढ़ तब होती है जब पेट में उत्पन्न एसिड या कभी-कभी पेट में मौजूद तत्व आपकी भोजन नली में वापस आ जाती है। इस जो प्रतिवाह के परिणाम स्वरूप आपके भोजन नली के अंदरूनी सतह में जलन होती है और गढ़ हो जाती है। दोस्तों, ये थी गढ़ के इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, बात करते अभी पेट में गैस के बारे में, जिसे स्टोमच गैस भी कहा जाता है, जो इस पेट या आंतों की गैस और पेट फूलने के रूप में भी जो परिभाषित किया जाता है। यह एक जो अपस अपशिष्ट गैस हो जो होती है, पाचन के दौरान जो बनती है। यह गैस आमतौर पर गुद्दा से होते हुए कई बार जो गंध और आवाज़ के साथ बाहर निकलती है। पेट में अधिक गैस के कोई बार जो हवा निगल लेने लेने के कारण होती है। इसके अलावा जो बिना पचे खाद्य पदार्थ के निकलना, जो लैक्टोज ना पच पाना और कुछ खाद्य पदार्थ का जो खूब अवशोषण भी इसका मुख्य कारण जो माना जाया माना जाता है। ज़्यादातर गैस खाद्य पदार्थ में जो माइक्रोबायल बैकग्राउंड हो जाती है। हमारा जीवन काल में जो खान पान की व्यवस्था या जो पानी पीने का व्यवस्था बहुत ही ख़राब हो गया है, जैसे कि जंक फ़ूड, फास्ट फ़ूड या रिच फ़ूड आप हम अभी सेवन कर रहे हैं। इसके कारण से जो हमारा जो पेट में जो हजम की शक्ति या जो डाइजेशन की जो बोल सकते हैं जो क्षमता कम हो रही है। इसके कारण से जो हमारा पेट में जो गैस बनती है बदहजमी के वजह से, इसके कारण से जो पेट में गैस होती है वो जो हमारे गुर्दे से निकलती है, जो गंध के साथ भी निकलती है, ऐसे भी निकलती है।
और उसके अलावा ये ज़्यादा होने पर जो पेट फूल जाती है और सीने तक आ जाती है, सीने में जलन भी होती है, इसके कारण एसिडिटी भी, भी होती है। दोस्तों ये थी Veloz D की कुछ इन्फॉर्मेशन लाभ के बारे में। दोस्तों इसका जो डोज के बारे में सुबह खाली पेट ले सकते हैं एक बार, और अगर ज़्यादा आप, आपको परेशान हो रही है तो डॉक्टर इसे दो बार भी प्रेस्क्राइब करते हैं खाने से पहले। इसका साइड इफेक्ट में बात करें जो कब्ज जैसी बीमारी हो सकती है, पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। दोस्तों मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।